सावन की श्रिवरत्री है दो अगस्थ की, कितने तारीMP की दो अगस्थ है। पूरे भारत में ही नहीं, पूरे विश्व में देश और विदेश में लोग online कूजन करते हैं, उस दिन भगवान का पार्थी श्रिविलिंग बनाते हैं, पार्थिश्विलिंग का निर्मान करते हैं पूजन करते हैं तो 2 अगस्त को हम जहां रहेंगे वहां से लाइब शाम को साथ बजे आप और हम पूरा देश और पूरा विश्वर शाम को साथ बजे से आड़ बजे तक एक घंटे सावन की शिवरात्री के दिन पार्थिव शिवलिंग का पूजन करकर भगवान से अपने मन चाहा वर प्राइब इसमें क्या-क्या समान चड़ेगा वो आप लोग लिख लीजिए एक लोटा जल 21 दाने गेहूं के 5 कमल गटे 108 चावल के आखे दाने वैसे तो सब को याद होएंगे पहले के भी एक स्वाट चावल के दाने आखे मतलब से गे 21 काली मिर्ची एक चुटकी काली तिल एक धतूरा साथ बेल पत्र साथ शमी पत्र साथ लाल फूल गुलाब के मिल जाएं तो स्रिष्ट है नहीं तो कोई लाल फूल दूसर मिल जाएं वो भी स्रिष्ट साथ पुष्प सादे जो पूजन में चड़ाने के लिए दूद दही घी शकर इत्र गंगाजल चंदन तीन गोल सुपाड़ी पूजन वाली सुपाड़ी रोली मोली अभीर मोली मतलब लच्छा नाड़ा बनने वाला अभीर गुलाल पीला चंदन चावल पूजन के लिए कपूर दो दीपक घी के एक जलाकर रखने के लिए एक आरती करने के दो जनेव एक गणेजी के लिए एक शिव जी के लोम इलाईची पान के पत्ते मिट्टी का पार्थी शिवलिंग अपने नगर में अपने गाउ में अपने गमले में जो मिट्टी हो उसका पहले से शिवलिंग बना के रख लेना साथ बज़े तो सीधे पूजन चालू करेंगे आट बज़े तक आप लोग पहले से शिविलिंग बना कर रखेंगे पार्थी शिविलिंग मिट्टी का पाच फल मिठाई धूबत्ती और शिविलिंग को पहले से बना कर रखें जिससे साथ बजे बेटते से पूजन चालू हो जाए अपने अपने मोबाइल टीवी चालू रखना है ओनलाइन पूजन करना है अपने नगर में अपने गाउं में जो ब्रहमन दे होता हो जो पंडी जी हो जो आप कहां आते रहते हो और जो ब्रहमन हो उनको भी उस समय पर आप अभिशेक पूजन के लिए अमंत्रित करें और पंडी जी उस समय पर करा रहे हैं या उससे गंटे पहले करा दे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है पर शिवरात्री के दिन शिव अभिशेक होना जरूरी है क्योंकि सावन की शिव्रात्री के दिन जो पार्थी शिविलिंग का पूजन करते है अगर बराह्मन ना मिले तो टीवी के माद्यम से आप और हम सब बेट कर जो बराह्मन देवता हूंगे वो पूजन कराएंगे और आप हम पूजन करेंगे और उसका live आप और हम साथ में साथ में मतलब online मतलब जैसा हम कर रहे हैं वैегboard आप हमारे साथ में बेट कर एक साथ पूजन करेंगे और एक साथ माहदेव की करोड़ों लोग मिलकर हार्ती करेंगे और बाबा से मन्दमान चित्फल पराप्त करें विसर्जन करते समय जब आप विसर्जन करें पानी में अपने पात्र को शिवलिंग को जब छोड़ें उस समय पर ध्यान दीजिएगा कि शिवलिंग की जो जल की धार है जिसका उत्तर की और जो जल की धार होती है विसर्जन करते समय वो जल की धार अर्था वो उत्तर का भाग हमारी और होना चाहिए और ठाली इस तरह से पकड़ें कि वो भाग हमको जब डालें तो वो भाग हमको दिखे थोड़ा सन्ना जा रहा है पानी में डालते समय और जब वो थोड़ा भाग दिख्था रहे और जिसलिए आपने शिविलिंग बनाया है जिस कामना से आपने शिविलिंग बनाया है वो कामना उस भाग को पानी में देखते देखते बोल दीजिए, वो कामना पून हो जाती है, इसको करते हैं पार्थिव शिवलिंग का निर्मान करना और उसकी अराधना करना, तो पहला क्रम है, पार्थिव शिवलिंग का निर्मान, सावन के महीने में अगर आप शिवलिंग बनाते हैं सोंबार खुश मेनाते तो नीयम ध्यान रखिए गाहा लिंग पुराण से है इसका नीयम ध्यान लग दुए डोगर दीन तो पानी क की रखी हूई है और उसके बाद अगर आपने पानी का चीटा नहीं दिया है और आप Jungkook direct म्ट्टी को गला दिया और उसके बाद बनाया तो उसका कोई प्रमान नहीं जल का छिपा पहकर थिर उसको रख दें 15 दिन बात से बाएब बनाओ 4 दिन बात से 3 दिन बात से 2 दुन बात कर बनाओ शिवलिंग जब बनाओ तब उस मिट्टी को जो कलश आपने रसोई घर में रखा है चावल का दाना रखकर प्लेट के उपर अर्थात उस कलश का जल उस मिट्टी में थोड़ा सा डाली है क्यों डाला जाता है उसका भी भाव बर्णन किया है अब भविष्ट पुराण, इसकंद पुराण और अगनी पुराण इन तीनों से ले लिया गया बर्णन किया गया जब उस कलश का जल हम डालते हैं तो उस कलश में पित्रों का भाव आजाता है अनपूर्णा का भाव आजाता है घर में लच्चमी का भाव हो जाता है संपदा का भाव हो जाता है पूरे 24 घंटे के अंदर एक छण के लिए रसोई घर में 33 कोटी देवता आते हैं तो वो देवता का सारा भाव उस कलश के अंदर आजाता है और वो जल जब हम उस मिट्टी में मिलाते हैं तो गंगा, यमना, सर्यू, सरस्वती ये 33 कोटी देउता में तो ये सब का आनन्द उस जल में आ जाता है और वो जल जब हम मिट्टी में मिलाते हैं तो मिट्टी पवित्र हो जाती है स्वयम केलाश अधिपती क्यों स्विकार करने के लायक हो जाती है निर्मित करने के लायक हो जाती है शिवलिंग का निर्मान अब शिवलिंग का निर्मान कैसे करना मिट्टी मेर गला दिया पानी में सबसे पहले शिवलिंग बनाने से पहले पात्र को पात्र जो होता है उसके नीचे एक बेलपत रखी जाता क्या रखना है एक बेलपत शंकर को जहेलने के लिए कोई साधर्ण नहीं है पात्र जिसपे जहेला जाए स्वयम, गंगा, शिवकी जटा में और आप शंकर के शिवलिंग का निर्मान कर रहे हो कोई साध्रण नहीं हो सकता स्वयम विदेश्वर आप विदेश्वर सहीता के अंत्रकत पढ़े कि ब्रह्मा रो विष्णू ब्रह्मा ऊपर जा रहा है भगवान विष्णू नीचे जा रहा है तो पता नहीं कर पार है कि यहां चरण कहां पर हो रशीष कहां पर है उसको जानी नहीं पार बस एक बेल पत्र साधरन भाव में बेल पत्र भी सीधा भाग और इस बेल पत्र की जो डंडी है वो उत्तर दिशा में रखना है थाली के अंतरगत जब आप शिवलिंग का निर्मान करें उत्तर इसके उपर जो गलाई हुई मिट्टी है वो डाल दीजी और डालने के बाद सबसे पहले शिवलिंग का सुरूब बनाना सबसे पहले नीचे की जलाधारी नहीं बनाना क्या बनाना है शिवलिंग का सुरूप बना बनाने के बाद उसी शिवलिंग के पास में और मिट्टी डाल लीजिए फिर जलाधारी का निर्मान करें फिर जलाधारी शिवलिंग जलाधारी निर्मित हो गई शंकर जी का संपून परिवार शिविलिंग में रहता है आपको पहले भी कहां की होना चाहिए किस जगहां पर बनाना चाहिए मिक्ती में कैसा जल मिलाना चाहिए जब शिविलिंग का निर्मान करें शंकर के शिविलिंग को जब बनाए तो सबसे पहले केसे बनाए उस तक का विधान शिव महापुराण में और लिंग पुराण में कहा गया महाराज कहा क्यारे की मिट्टी हो क्यारा मतलर समझियेगा जिस मिट्टी पर कोई गंदगी ना करी गई हो ऐसी जगहा का पार्थिक शिवलिंग का पूजन विसरजन कैसे करें या विशेश उपाय बताएं हैं आप सभी लोग ऑनलाइन पूजन आवस्य करें